Students, स्वागत है आपका पाई क्लासेस में। आज का हमारा टॉपिक Class 9th के लिए Chapter 10, Exercise 10.2 एंड 10.3। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। क्या है? Angle subtend by a chord at any point. ठीक है, एनी पॉइंट, कहीं कौन सा पॉइंट, सर्कल का कोई भी पॉइंट हो सकता है। ये कॉर्ड है, अब ये कहाँ कहाँ एंगल बना सकती है, आइए देखते हैं। पहले तो ये देखो, इस कॉर्ड से सर्कल दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक मेजर सेगमेंट एक माइनर सेगमेंट, और सर्कल की बाउंड्री भी दो पार्ट में डिवाइड हो गई, ये माइनर आर्क और ये मेजर आर्क, ये हम पहले कर चुके हैं। तो इस कॉर्ड से एक तो इस मेजर आर्क पर कहीं भी एंगल बन सकता है, इस कॉर्ड से इसके सेंटर पे भी एंगल बन सकता है, और इसी कॉर्ड से ये जो माइनर आर्क है इसमें भी कहीं पर भी एंगल हम बना सकते हैं। तो ये तीन तरह के ही एंगल एक कॉर्ड बना सकते हैं, कॉर्ड यानी जीवा। तो यही सिर्फ एंगल बनते हैं, इनके अलावा और कोई एंगल हमारे पास नहीं बन सकते। या तो मेजर आर्क में बनाएगी, या माइनर आर्क पर बनाएगी, या सेंटर पर बनेगा सर्कल के। ठीक है बेटा, सिर्फ यही बन सकता था। अब देखो इसमें दे रखा है थ्योरम 10.1। थ्योरम क्या कहती है? इक्वल आर्क, कोई भी सर्कल है, सर्कल में जो इक्वल आर्क होती हैं वो इक्वल कॉर्ड बनाती हैं, तो हमें पता ही है। तो जो इक्वल कॉर्ड है उनके द्वारा जो सेंटर पर सर्कल एंगल बनता है वो हमारा इक्वल होता है। हमें ये प्रूव करना है। तो एक हमने ए बी ले लिया आर्क, एक हम इस साइड ले लेते हैं, उसको हम सी डी ले लेते हैं। ये दोनों आर्क हमारी सेम है लेंथ में, and this is the centre. तो गिवन, गिवन में क्या लिखेंगे? Circle C O R, C for circle, O for centre, R for radius, and A B equal C D. ये दोनों इक्वल हमें गिवन है। टू प्रूव, टू प्रूव में कह रहा है कि ये जो सेंटर पर सर्कल एंगल बना रही है वो हमारे सेम है। तो ये जो सेंटर पर एंगल बना रही है वो ये वाला बना रही है, इसको एंगल 1 मान लूँ, और इससे जो सेंटर पर बन रहा है वो ये वाला बन रहा है, इसको हम 2 मान लेते हैं। ठीक है, हमें angle 1 equal to angle 2 ये प्रूव करना है। Now proof बहुत ही सिंपल है। देखो <clears throat> क्या है, दो ट्राइंगल हैं, in triangle O A B and triangle O C D, इनको हमें कंग्रुएंट प्रूव करना है, बस क्लियरली हो जाएगा। देखो O A, O B, O C, O D ये सब इक्वल हैं, तो O A equal O B equal O C equal O D, एक बार में लिख दो, या हम ऐसे भी कह सकते हैं O A equal O C, O B equal O D. वैसे भी चारों इक्वल हैं, क्यों? ईच क्या है सबकी सब रेडियस है, तो रेडियस तो सेम ही होती है एक सर्कल की, दो तो होती नहीं हमारे पास। अब angle one is equal to angle two, ये तो हमें प्रूव करना था, और क्या है ए बी और सी डी ये हमें इक्वल है, ये हमारे को कहाँ से आया, गिवन। तो देखो इस ट्रायंगल की तीनों साइड दूसरे ट्रायंगल यानी ओ ए बी की ओ सी डी के इक्वल आ गई तीनों साइड्स हमारी। तो ट्रायंगल क्या हो गया, ओ ए बी कंगुरेंट हो गया, कौन से रूल के according, S S S rule. अब कंगुरेंट है तो बाकी बचे हुए पार्ट्स भी इक्वल, बाकी पार्ट ही क्या बचे, साइड तो हमने इक्वल प्रूव करी दी, सिर्फ एंगल ही तो बचे। Then angle one is equal to angle two by C P C T, सिर्फ इतना ही हमें प्रूव इसमें करना था, ठीक है। अब आती है थ्योरम 10.2 जो कि इसका रिवर्स है। रिवर्स में क्या हो जाएगा कि एंगल सी ओ आर और उसके सेंटर पर जो एंगल बन रहे हैं वो हमें इक्वल हैं, हमें कोड इक्वल प्रूव करनी है, ये उल्टा हो जाता है। बस जहाँ जहाँ ये थे बस इधर क्या आ जाएगा, अब हमें एंगल वन और एंगल टू गिवन है तो बाई सी पी सी टी क्या आ जाएगा, A B equal to C D. इसीलिए मैं कई बार रिवर्स छोड़ देता हूँ क्योंकि रिवर्स बिल्कुल ईजी होता है। जो हमें प्रूव करना था वो गिवन है, ठीक है, जो हमें प्रूव करना था वो गिवन है, और जो गिवन था वो हमें प्रूव करना, बस ऐसे ही यहाँ पर चेंज हो जाता है और दिस इज योर आंसर। तो अब को <clears throat> अब देखो Exercise 10.2 में दो ही हमें क्वेश्चन दे रखे हैं और दोनों इस इन दोनों थ्योरम के ऊपर ही डिपेंड है। फर्क सिर्फ कितना है, ये दोनों कोड एक ही ट्रायंगल में इक्वल दे रखी हैं, वहां हमें क्या दे रखा होगा, वो एक ही सर्कल में इक्वल दे रखी है, वहां में क्या दे रखा होगा, सिर्फ सर्कल अलग अलग है, लेकिन सर्कल अलग तो हैं लेकिन दोनों की रेडियस सेम है। अगर इसकी रेडियस are है तो इस वाले की भी रेडियस हमारी आर ही है, ठीक है। और ये जो कोड है ये दोनों हमारी इक्वल है। ये ओ मान लिया तो इसको हम क्या मान लेते हैं, यहाँ पर ओ डैश मान लेते हैं, ठीक है, बस इतना ही फर्क है। इसकी भी आर है और ये साइड और ये साइड हमें इक्वल दे रखे हैं। करने का मेथड बिल्कुल सेम टू सेम, बस यहाँ हम क्या लिख देंगे, सर्कल सी ओ आर या सी वन लिख दो, C one O R and C two O dash R. ये हमारा सर्कल सी वन है, ये हमारा सर्कल सी टू है, ठीक है।
अब ये सिर्फ फिगर अलग अलग हो गई हैं, बाकी कुछ भी अलग नहीं है, उसी टाइप से हमें इसे करना है। Triangle O A B and O dash C D, ये साइड इस साइड के इक्वल, ये साइड इस साइड के इक्वल, क्योंकि दोनों की रेडियस सेम है, कंगुरेंट सर्कल है ना। कंगुरेंट सर्कल कौन से होते हैं, जिनकी रेडियस सेम हो, और ए बी और सी डी हमें इक्वल दे रखी है, तो तीनों साइड इक्वल हो गई। वही एस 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 फार्मूला, बिल्कुल सेम टू सेम 10.1 की तरह। ये फर्स्ट क्वेश्चन है किसका, 10.2 का, और जो 10.2 थ्योरम है <clears throat> उसके जैसा है 10.2 का सेकंड क्वेश्चन। तो इस तरह से हमारी 10.2 कंप्लीट होती है। अब हम करते हैं 10.3। देखिए नेक्स्ट टॉपिक है perpendicular from the centre to the chord. Centre से अगर हम कॉर्ड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, ठीक है, तो थ्योरम कहती है कि अगर हमने ये परपेंडिकुलर ड्रा करा है कहाँ से, सेंटर से कॉर्ड पर, तो ये इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो गिवन, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, पहले दोनों जो अभी कराई हैं और ये वाली भी। गिवन सर्कल वही सी ओ आर, उसको लिख देंगे, अब तुम्हें ओ और आर का मीनिंग पता ही है, ठीक है, and O M perpendicular to A B, ये सब हमें गिवन है। टू प्रूव, टू प्रूव में आ जाएगा A M equal B M. हमें प्रूव करना है कि ये कॉर्ड को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है। Now proof, देखो प्रूफ में क्या आएगा, इनको हम ज्वाइन कर लेंगे, ये क्या रेडियस है, ये भी आर है, ये भी आर है, तो join O A and O B. Now in triangle O A M and triangle O B M, O A equal O B each R, ठीक है, और O M equal O M, क्योंकि दोनों के दोनों हमारे क्या हैं, राइट एंगल हैं, तो इस राइट एंगल में आर एच एस रूल लगता है, भाई हाइपोटेन्यूज इक्वल हो गया और एक साइड कॉमन आ गई, हमें बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो triangle O A M congruent triangle O B M by R H S rule, ये कंगुरेंट हो गया, तो बाकी पार्ट भी इक्वल होंगे, यानी बाकी अगर कोई साइड बच गई है तो ये वाली साइड बच गई ना ए एम और बी एम, तो ये भी इक्वल होगी, तो A M equal B M by C P C T, तो हो गया प्रूव। तो क्या रिजल्ट निकल के आता है कि अगर हम सेंटर से परपेंडिकुलर डालें किसी कॉर्ड पर तो वो कॉर्ड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देती है। अब नेक्स्ट थ्योरम, वो इसका रिवर्स है कि कोई पॉइंट, कि कोई लाइन जो ए और बी को बाइसेक्ट कर रही है और सेंटर से पास हो रही है वो ए बी पर परपेंडिकुलर होगी। ठीक है, अब यही उल्टा हो जाएगा। यहाँ पर अब हमें क्या गिवन है कि A M equal B M, यहाँ पर हो जाएगा ये एंगल वन मान लो कि एंगल वन जो है 90 डिग्री है। ठीक है, अब हमें ये प्रूव करना है एंगल वन और एंगल टू 90 डिग्री है, तो ओ ए एम देखो O A O B equal ये कॉमन, और ए एम और बी एम हमें अब गिवन है, तो A M equal B M, ये कहाँ से आ गया गिवन। अब रूल लग गया एस एस एस, तो एंगल वन और एंगल टू हमारे इक्वल आ गए by C P C T, but angle one plus angle two क्या है 180 डिग्री, क्यों बाय लीनियर पेयर, ये तो हम बहुत चीज़ बहुत बार कर चुके हैं। तो ट्वाइस ऑफ एंगल वन क्योंकि इक्वल है 180, तो एंगल वन क्या आ गया 90 डिग्री। ये इसका रिवर्स हो गया कि अगर कोई लाइन जो इसको बाइसेक्ट कर रही है और सेंटर से भी पास हो रही है, अगर बाइसेक्ट कर रही है तो सेंटर से तो पास होगी ही होगी, ठीक है, तो वो इस पर परपेंडिकुलर होती है। इसका मीनिंग क्या निकल के आता है, एनी लाइन जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ए बी का वो सेंटर से पास होकर जाती है, और सेंटर से जो परपेंडिकुलर आते हैं वो ए बी को बाइसेक्ट करती है। ये सबसे मेन रूल्स हैं, दो ये वाले और दो पहले वाले, ये हमें याद रखने हैं। ठीक है, अब चलते हैं आगे कि गिवन पॉइंट से कितने सर्कल हमारे पास हो सकते हैं। मान लो कोई एक पॉइंट हो, वन पॉइंट, कोई भी एक पॉइंट है, मान लो हमने एक पॉइंट ये ले लिया ए, अब इससे कितने सर्कल पास आउट हो सकते हैं, एक ये वाला बना लिया, एक ये बना लिया, एक ये बना लिया, दुनिया भर के, कोई काउंटिंग ही नहीं है। ठीक है, एक गिवन पॉइंट से कई सर्कल हमारे पास आउट हो सकते हैं, उनको हम काउंट नहीं कर सकते। डिफरेंट डिफरेंट रेडियस लेते जाओ और नए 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 सर्कल हमारे बनते जाएंगे। ठीक है, अब अगर टू पॉइंट है, यानी ए और बी, एक ले लिया ए, एक ले लिया हमने बी, तो इससे भी, ठीक है, इससे भी हमारे थोड़ा और बड़ा ले लो इस टाइप से, इस साइड से ले लो, ठीक है, इससे भी हमारे कई सर्कल पास आउट हो सकते हैं, वन पॉइंट से भी, टू पॉइंट से भी। ठीक है, अब आता है इनमें सबसे मेन, उसका खाली आपको रिजल्ट ही याद रखना ज़्यादा। अब अगर तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट में दो केस बनते हैं, या तो ये तीनों पॉइंट एक ही लाइन में है, ठीक है, इनको मान लो ज्वाइन कर दो। अगर इन दोनों का हम सेंटर लें तो ये सर्कल बनेगा, वो वाला पॉइंट बाहर हो गया। अगर पूरे का हम सेंटर लें तो ये वाला सर्कल बनेगा, तो पॉइंट बी हमारा अंदर आ गया, ठीक है। एक तो ये केस बनता है, यानी इन तीनों पॉइंट्स, अगर तीनों लाइन एक ही लाइन, तो तीनों पॉइंट एक ही लाइन पर हैं तो उन तीनों पॉइंट से सर्कल होकर गुजरना इम्पॉसिबल है। दो से गुजर सकता है, तीसरा पॉइंट या तो अंदर होगा या बाहर होगा। लेकिन अगर ये तीनों पॉइंट अलग अलग हैं, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है और एक पॉइंट यहाँ है, ए बी सी। अब इनसे कितने सर्कल हो सकते हैं? ओनली वन। कैसे? इसको मिला दो और इसको मिला दो। अभी हमने पढ़ा है कि कोड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहाँ से जाता है? सेंटर से। तो अगर मैं इसको भी कोड मान लूं, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमने खींच लिया, ठीक है, इसको तो डार्क कर दो चाहे, ये परपेंडिकुलर। अब यहाँ इस पर सेंटर है, कहाँ ये नहीं पता, वो कैसे पता चलेगा? दूसरी कोड का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हम करेंगे। इसका भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कर दिया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पता ना, आधे से ज़्यादा प्रकार खोलकर ऊपर नीचे चाप लगानी है, इधर से भी और उधर से भी, तो ये कहीं ना कहीं इस वाली कोड को काटेगा, तो ये हमारा सेंटर होगा। अब ये सेंटर ऐसा है, इसकी ए से, बी से और सी से तीनों से डिस्टेंस हमारी इक्वल है। तो यहाँ से कंपास जो प्रकार है उसकी नोक यहाँ रखेंगे, पेंसिल यहाँ खोल के हम एक आर्क, हम एक सर्कल ऐसा बना देंगे, ठीक है। तो इस टाइप से ये हमारा सर्कल एक बन जाता है, जो ओनली एंड ओनली वन ही सर्कल होगा। क्यों? इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक ही पॉइंट पे तो काटेंगे। अब जब सेंटर ही एक आ रहा है तो सर्कल कितने बनेंगे? एक ही सर्कल बनेगा, ठीक है। अब देखो इसमें, इसी में मैं तुम्हें एक चीज़ और बता देता हूँ कि अगर ये, अगर मैं इन तीनों पॉइंट को मिला दूं तो ये ट्रायंगल हो गया, इसको बोलेंगे हम सरकम सर्कल, ठीक है। और जो इसकी रेडियस होएगी वो सरकम रेडियस, और सेंटर होगा वो सरकम सेंटर होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास ये टॉपिक कंप्लीट होता है। अब पहला एग्जाम्पल हम समझते हैं, एग्जाम्पल वन, ये भी सिंपल है, इसी के जैसा है। क्या था, एक आर्क गिवन है हमें। आर्क क्या होती है? सर्कल का ही पार्ट होती है। कहता है इसको, ये सर्कल अब हमें कंप्लीट करना है। कैसे करना है हमें कोई सेंटर नहीं पता, कुछ नहीं पता। तो हम इसमें दो कोड तो बना सकते हैं अपनी मर्जी की। एक कोड हमने ये बना ली, एक कोड हमने ये बना ली। अब दो कोड की हेल्प से क्या हो जाएगा, हमें इसका सेंटर पता चल जाएगा। कैसे? ये हमने ए बी बना ली और ये हमने सी डी बना ली। इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचो भाई, ये बन गया। ऐसे ही इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनेगा, तो ये जहां पर एक दूसरे को काटेंगे वो हमारा सेंटर आ जाएगा। अब इसको सेंटर लेकर किसी भी साइड के बराबर, किसी भी पॉइंट के बराबर, यानी या तो इस पॉइंट को ले लो या इस पॉइंट को ले लो या इस पॉइंट को ले लो या इस पॉइंट को ले लो, ये हमारा कंप्लीट सर्कल हमारा इस टाइप से बन जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये तुम्हें बड़े आराम से समझ में आया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Exercise 10.3 का फर्स्ट क्वेश्चन कहता है डिफरेंट पेयर ऑफ सर्कल बनाओ और कहता है बताओ वो कितने पॉइंट पर कट करते हैं। देखो दो सर्कल बना लिए, ये एक भी पॉइंट पर कट नहीं करते, ये बना दिए, ये एक पॉइंट पर टच करते हैं, ठीक है, और एक इस तरह से बन जाएगा, ये दो पॉइंट पर टच करते हैं, बस। इसके अलावा और कोई केस हमारे पास नहीं बनेगा। इनको हम आगे भी आगे कर लो तब भी दो पॉइंट पर करेंगे, ठीक है। तो सिर्फ यही तीन केस बनते हैं, या तो जीरो पॉइंट या वन पॉइंट या टू पॉइंट। तो कितने पॉइंट हैं जिन पर मैक्सिमम वो कट कर सकता है? सिर्फ दो पॉइंट पर ही दो सर्कल आपस में कट कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं। जो इसका क्वेश्चन नंबर टू है, कहता है एक सर्कल गिवन है हमें इस टाइप से, कहता फाइंड द सेंटर। तो कैसे सेंटर फाइंड आउट करें? कोई भी दो हम कोड बना लेंगे, इनके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर लो, जहां पर वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आपस में एक दूसरे को कट करेंगे, that is the centre. और जैसे जैसे तुमने करा है वैसे वैसे इसको बनाते चले जाना, इसकी कंस्ट्रक्शन लिखते हम चले जाएंगे। ये सेकंड क्वेश्चन था। Now third question इसका और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, कहता दो सर्कल हैं इंटरसेक्ट करते हैं हमारे पास, दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं ये इस टाइप से, ये ए और ये बी, ये इसका सेंटर और ये हमारा किसका सेंटर, इसका सेंटर ओ डैश, इसको मिला लो। ये, ये ओ बी क्या है, ए बी क्या है, कॉमन कोड, ए बी इस वाले सर्कल की भी कोड है और ए बी इस वाले सर्कल की भी कोड है। क्या प्रूव करना है कि ए बी का अगर मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करूंगा तो वो ओ और ओ डैश दोनों से होकर गुजरता है। तो अब मैं आपको समझा देता हूं, करो जी इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो ये ओ और O dash perpendicular bisector draw करा हमने, तो क्या करेंगे, as A B is the chord of circle C one, so its perpendicular bisector will passes through O. Also as AB is also a, uh, chord of circle C2, its perpendicular bisector will pass through O dash. तो AB का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर तो एक ही है, it will pass through O and O dash. तो उम्मीद करता हूं आपको 10.2 और 10.3 बहुत अच्छे से अब समझ में आ गई होगी। तो अब आपको क्या करना है, हमारी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।